तल पर पहुंच रहे हैं और यहां आप देख सकते हैं कि प्रधान मंत्री नरींद्र मोदी के साथ केंद्री मंत्री अर्जुन मुंडा भी मौझूद है और दोनों तरफ प्रधान मंत्री नरींद्र मोदी के नारे लगाये जा रहे हैं और गंद जोशी से उनका स्वागत किय प्रधान मंत्री जी का दोनों हाथ उठा करके अपने बाजुओं के दम दिखाके आपको बतावे कि इससे पहले प्रधान मंत्री सिंद्री जारकन पहुंचे थे जहां उन्होंने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जनसभा को संबोधित करने के लिए पहुँच चुके हैं और सड़ के दोनों के नारे पे लोग मौजूद हैं और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के नारे से गुंजा इमान हो रहा है पूरा स्थल और लोग कलाकार आगे आप देख सकते हैं पारम पर इकवेश भूशा में और प्रधानमंतरी नरींधर मूदी का स्वागत कर रहे हैं, प्रधानमंतरी नरींधर मूदी के साथ энद्री मंतर्य अर्जुन ुन्डा मौ्जूद हैं, कि भाट कि भाट अब की सी youtube एब की लो ख़ने आर बोड की बहरा पड़ कि आ फिरेंद्प्न. भाइबन्दु दोनों हाथ उठाए दोनों हाथ उठाए आपका उस्ता दिखेगा दोनों हाथ उठा करके मुठी बान करके मोदी जी को जै स्री राम जै स्री राम जै स्री राम अब की बार अब की बार अब की बार दोनों हाथ उठाकर के बोलिए जय स्री राम जय स्री राम जय स्री राम नरेंद्र मोधी जिन्दा बार जिन्दा बार नरेंद्र मोधी जिन्दा बार जिन्दा बार नरेंद्र मोधी जिन्दा बार स्वागत है भाई स्वागत है मोदी जी को जैस्री राम स्वागत है भाई स्वागत है मोदी जी का स्वागत है अब की बार जैस्री राम फिर एक बार दोनों हाथ उठाके बोलिए फिर एक बार जैस्री राम नरेंद्र मोदी जिन्दाबाद स्वागत है भाई स्वागत है मोदी जी को जैस्री राम सभी खड़े होके हाथ उठा के दोनों हाथ मुठी बंद करके बोलिए मोदी जी को जैस्री राम स्वागत है भाई स्वागत है अब की बार बहुत बहुत धन्यवाद प्रशाशन के मित्रों से आगरा है कि सामने जो पैसेज है उसमें जनता को आने दने का कष्ट करेंगे चुकि खाली पड़ा हुआ है पैसेज परसाशन के मित्रोश आग रहा है कि सामने जो पैसेज खाली है उसमें लोगों को आने दने का कष्ट करेंगे एक बार बोलिये नरेंद्र मोधी जिन्दाबाद भार्तिय जन्ता पार्टी जिन्दाबाद इदर से वाजने आदे बिया कमल फुल्चाप जिन्दाबाद न्रेंद्र मोदी जिन्दाबाद फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार न्रेंद्र मोदी जिन्दाबाद न्रेंद्र मोदी जिन्दाबाद नरंदर मोदी जिन्दाबाद देश के सबस्री परदार मंतरे और देश ने दुनिया के सबसे लेकु प्रिये नेता आधरियन नरंदर मोदी जी का मंच में आख़न हो रहा है एक बाप पूरे पंडाल पूरे जो सामने ख़ड़े मित्तों साग रहे एक बार जोड़ार ना लगांगे नरंद्र मोदी जिनदाबाद! नंद्रमोदी जिन्दाबाद उनका भी नंदन कर रहे हैं और प्रधान मंत्री नरींद्र मोदी भी हाथ हिला कर उनका भी वादन स्विकार कर रहे हैं आप देख सकते हैं कि प्रधान मंत्री नरींद्र मोदी के साथ केंद्री मंत्री अंजर मुंडा भी मुझूद है इसी के साथ उन्होंने कहा इस मौके पर उन्होंने संबोधन में कहा कि यूर्या की खेत्र में जो उरवरक संग्य अंत्र जिसकी आज आज अपचार को घाटन हुआ है उसमें आत्म निर्भरता बढ़ेगी, साती भारत यूर्या उतपाधन में आगे भढ़ेगा, साथी सात र अकड़े सामने आये हैं जिसमें 8.4 GDP दर का जो नुवान लगाया गया है उससे ये दर्शाता है कि भारती आर्थ फिरवस्था इस समय मजबूती के दोर से गुज़र रही है और यहां जिन तस्वीरों का आप दीदार कर रहे हैं वो हैं धनबाद के तस्वीरे जहां प्रधा दोनों तरफ आप देख सकते हैं सड़क के जन सहलाब मौजूद है जहां प्रधान मंत्री नरींद्र मोदी के आगमन का उनका स्वागत किया जा रहा है उनका भी नंतन किया जा रहा है और प्रधान मंत्री भी हाथ हिला कर उनका भी वादन स्वीकार कर रहे हैं आपसे कुछी देर बाद प्रधान मंत्री सभास्थाल पर पहुँचेंगे जहां वे जन सभा को सम्बूधित करेंगे और इससे पहले वे सिंद्री जार्खंड में मौझूद थे जहां प्रधान मंत्री ने सिंद्री उर्वरक संयंतर का अपचारे को धगाटन किया आपको बतादे कि आज प्रधान मंत्री नरींद मोदी ने 36,000 करोड रुपे की विकास परियोजनाए जारखन को समर्पित की है और ये विकास परियोजनाए जो है वो सिंद्री उर्वरक सैंटर से जुड़ी हुई है कोईला ख्षेत्र से जुड़ी हुई है, रेल और बिजली ख्षेत्र से जुड़ी हुई ये परियोजनाए है आज प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने 17,600 करोड रुपे से अधिक की कई रेल विकास परियोजनाए राश्टर को समर्पित करी जिसमें प्रधान मंत्री ने तीन ट्रेनों को हरी जंडी भी दिखाई प्रधान मंत्री ने धनभात के सिंद्री में स्थित्थ हिंदुस्तान उर्वरक एवं रसायन लिमिटेड एच यू आरल उर्वरक सेयंत्र को राश्टर को समर्पित किया आठ हजार नौसु करोड़ रुपे से अधिकी लागत से विकसित ये उर्वरक्सेंत रूर्या क्रित में आत्निर्भरता की देश्या में एक जिन्दाबाद जैस्रीराम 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 मोदी जी को जैस्रीराम मोदी जी को जैस्रीराम मोदी जी को जैसिर राम भारतिय जन्ता पाटे जार्खन परदेश के परदेशा दज और जार्खन राज के पर्थम मुकमंत्रे आधर ये बाबुलाल मुरांडी जी से मैं आगरा करता हूँ कि देश के सुष्वी परदान मंत्रे गरीब का बेटा आधर ये द्रेंद्र मोदी जी को अंग बस्तर देकर समानित करने का कश्ट करें साथ मैं केंद्रे मंत्री आधर ये अर्जुन मुंडा जी पर्ति पक्ष के नेता मरबावरी जी केविनेट मिश्टर श्रीपति अनमुड ना दीच आप गया है कि सभी लोग अंग बस्तर देकर मोमेंटों देकर आधर ये परदान मंत्री जी का स्वागत करने का काम करें और बाद बोलें जय जय स्रीराम गंद्र मोदी जिनदाबाद जय स्रीराम फीरे के बार फीरे के बार जारकन राज में प्रति पक्ष के नेता जुवा तुर्क नेता आधनियमर बारुई जी से आग रहा है क्यों आए और स्वागत भाचन करें आधनियमर बारुई जी मेरे साथ कहेंगे बारत माता की दोनों हाथ उठागर के बारत माता की बारत माता की वंदे वंदे जै सिरी राम जै जै सिरी राम जारकन की इसे पाउन धर्ति पर अपने धर्तियावा बिरसा मुंडा जी के इस पाउन धर्ति पर सिद्धू कानू फुलो जानू चान बेरो की इस पाउन धर्ति पर हमारे विनोद विहारी महतो जी की पाउन धर्ति पर देश्व के सिस्वी लाडले विश्व के सरवाधिक लोग प्रियनिता और 500 सालों के संगर्ष के बाद जिसे राम जनम भूमी में अपने राम लला की प्रान प्रतिष्ठा करने का सवभग्य प्राप्त किया और 500 सालों पहले लिएगे संकल्प की सिद्धी प्राप्त की ऐसे अपने प्रधान मंत्री लाटले प्रधान मंत्री नरेंदर भाई मोधी जी का जोरदार तालियों के साथ स्वाखत करना चाहता हूं अविननन करना चाहता हूं आज इस बिजाई संकल्प महारेली में अपने राज्जी के पर्थम मुख मंत्री और अपने जार्खन परदेश के सस्वी परदेश अध्यच स्रिमान बावलाल मरांडी जी, केंदिरिय मंत्री स्रिमान अर्जुन मुंडा जी, स्रिमाति अनपूर्णा देवी जी, अपने तीन लोग सभा के आये हुए तमाम अपने बिधाय के गन, तमाम मंच पर अपस्थित सांसद गन और यहां उपस्थित तीन लोग सभा के अपने जीले के अध्यच, अपने तमाम पदादिकारी गन, भारतिय जन्ता पार्टी के और लाखों की संख्या में यहां आदर ने परधान मंत्री जी का अपना संवोधन सुनने के लिए उनका अपना अउत्सा परधन करने के लिए आप सब के आप जितने लोग भी आए हैं आप सब का सौगत है अविनंदन है आप सब का कोटी-कोटी प्रणाम है दोस्तों परधान मं समुन्डा के उस पवित्र भूमी उलियातु में जाते हैं और उस माथे उस मिट्टी को अपने माथे में तिलक लगाते हुए देश को 2047 के विक्सित भारत की परकल्पना देते हुए संकल्पित करने का हुआन करते हैं क्या ये 100 अरब देशवासी हम सब लोग संकल्पित हो कर के एक भाव से इस सिद्धी में लग जाए कि 2047 में अपना देश विक्सित भारत बनेगा इस संकल्प को लेने के लिए इस संकल्प को दोहराने के लिए बापस तीसरी बार जो देश आज 10 साल में विश्व का पांचवा अर्थवास्ता बना है अगले बार 2029 तक यह तीसरा अर्थवास्ता बनेगा और उस संकल्प को दोहराने के लिए कि अब की बार 400 अब की बार अब की बार आज इस संकल्प को दोहराने के लिए और हम भारते जंता पार्टी के करकरताओं को इस संकल्प दिलाने के लिए आज इस धर्ती पे आपका अगमन हुआ है और यह संकल् मंत्री जी के संकल्प के कारण आज उसका सुबुद घाटन हुआ और वे सिद्धी प्राप्त हुई आईए हम सब मिल करके अपने स्वी परधान मंत्री जी का फिर एक बार विनंदन करें स्वागत करें और एक बार फिर से जैसीराम के नारे के साथ उनका भी नंदन करें जैसीराम जैसीराम भारत माता की जै धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद आदानी हमरा वारुजे और अब इस राज के पर्थम मुख मंत्रे और भारतिये जन्ता पार्टी के लोग प्रिये पर्देश सद्दच आदानी बाबुलान मरांडी जी से आगरे करना चाहता हो कि आए अपनी बातों को रखने का काम करें आदानी बाबुलान मरांडी जी भारत माता की भारत माता की भारत माता की चलिये बहुत बहुत धन्जवाद आज हमशबलों के बीच उपस्थीत देश के यसस्वी प्रधान मंत्री और इस धर्ती के सब स्रीय लोक प्रिय नेता आधरनीय श्री नरेंदर भाय मोदी जी और मंच पर उपस्थीत भारत सरकार के मंत्री और जार्खन प्रदेश के पूर मुख मंत्री श्री अर्जुन मुंडा जी मंच पर उपस्थीत भारत सरकार के केंदरिय बारत सरकार के सिच्छा राज मंत्री कोडर्मा से सांसत श्रीमतिय अनपुरुना देवी जी और मंच पर उपस्तीत प्रतिपस के नेता Sree Amar Bauri जी मंच पर उपस्तीत सभी सांसद गन, विदायक गन, पूर्षांसद गन, पारटी के प्रोदेश के पदादिकारी गन और इस कार्जकर में उपस्तीत वहनोर वायों प्रेश के साथ हो आज हमश्व लोगों के बीच देश के प्रधान मंत्री उपस थी थे और आज जार्खन प्रदेश को डेर सारे तौफा ने उनको देख करके आज आ रहे है मैं अपने ओर से उनका स्वागद भी करता हूँ, अविनंदन भी करता हूँ और साथ ही मैं उनको ये विश्वास भी दिलाता हूँ कि जार्खन प्रदेश में पिछले 2019 के चुनाओं में NDA गडवंदन को जहां 12 सीटे मिले थी हम सब लोग इस बार जार्खन के 14 के 14 सीट जेत करके इस देश में फिर से नरेंदर मोदी जी की नेत्वित में सरकार बने और जार्खन की जनता वे उसके लिए कमर कस चुकी है और इसलिए मैं आज यहां इतना ही निवेदन इतना ही मैं कहने के लिए शरीफ खड़ा हुआ हूँ देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी की जो गारंटी है सब का साथ सब का विकास और सब का साथ और सब का विकास जिस प्रकार से इस देश में इन दस वर्सों के अंदर में जो विकास का काम हुआ है आज देश की जनता ने भी उनके प्रती एक वड़ी विश्वात प्रकट की है और आज यहां उपस्थित जन्समों ही यह बता रही है कि देश की जनता और इस प्रदेश की भी जनता का विश्वात देश के प्रधान मंत्री नरिंदर मोदी जी के साथ है उनके उपर है यह आज इस उपस्थिती यह बता रही है और मैं इतना ही कहूंगा कि आज इस प्रधान मंत्री यह गारंटी देते हैं कि इस देश में कोई भूखे नहीं रहेंगे कोई भूखे नहीं सोएंगे इस देश को हमें गरीबी से निकाल करके विक्सित भारत बनाना है लेकिन जहां एंडी एलाइंस की जो जारखंड में सरकार है वो यहां लूटने में वो लगी हुई है और इस राज के आप किस प्रकार से इस प्रधेश की सरकार ने पिछले चार वर्सों में जो यहां मुखमंत्री रहे उन्होंने इस प्रधेश को किस प्रकार से लूटा वो आप सब जान रहें चहें वो नादी की चहें वो बालू हो चहें वो पहाड की पथर हो चहें वो कोईला हो चहें लोहा हो यहां तक कि जमीन को भी उन्होंने नहीं छोड़ा आ महराजा लोगों के पास भी वो जमीन नहीं है इतनी और वो जमीन किसका इन्होंने लूटा गरीबों का लूटा जब मैं उन सारे दस्तावेज को देख रहा था कि इन्होंने किसका जमीन को लूटा है चाहे वो धनबाद हो चाहे वोकारों हो चाहे वो राची हो चाहे जारख कि करते हैं लेकिन सबसे अधिक सोसित और पीडित रहे हैं इस सरकार में तो हमारे आदिवासी भाई बहने रहे हैं आप कोई आश्चर्ज होगा इस राज के अंदर में जो घटनाए कानून व्यवस्ता मैलाओं के साथ जो उत्पिडन छे साड़े छे हजार से अधिक हुआ इ अलीद महिलाएं रही है कमजोर तबगे के महिला उत्पिडित रही है और उसमें भी जैसे प्रीमेटिव ट्राइब जो आदिम जन जाती है आप सब को पता है कि जिस छेत्र से हेमन सोरेंजी आते थे बरहेट से वहीं पर एक पहाड़ीन को छपन टुकडों में काट करके फ सबस्ता खराब है उसी छेत्र में उसी बरेड विदान सभा के छेत्र में दरजनों संथाल और पहाड़िया बचे अग्यात बिमारी से लोग मर गए लेकिन उनके घरों तक नहीं गए एक दिन भी देखने के लिए नहीं गए और अपने को आदिवासी के हिमायति कहते हैं अ राज अगर वो जेल में है तो आप एक घटनाव याद करिए किस प्रकार से वो करते हैं जब इस राज के जब देश के संस्थान जो एडी वालों ने राची दिल्ली स्थित उनके आवास में जब छापा मारा तो वहां पर 36 लाक रुप्या नगत पकड़े गए और उन्हों ने कहा कि यह पैसा हमारा नहीं था यानि एडी वालों ने वहां रख दिया और राची के हाई कोट में वो लिखी देते हैं यह पैसा हमारी पार्टी के लोगों ने इलाज के लिए वेक्तिकत परिवार क्या कहते हैं पिताजी के इलाज के लिए पैसा लोगों ने जमाक्या तो आप समझ सकते हो किस प्रकार से लूट की माल को कैसे वो, अपना ना बता कर के कभी कुछ बताते हैं, तो आज वो भी वेक्टी जेल में बंद हैं। और इस राज के अंदर में जो हुआ है इन चार वरसों में, आप सब देखे होंगे नवजवान अच्छा किसा महसूस कर रहे नौकरी के नाम पर नौकरी तो हुआ नहीं उस पर क्या हुआ पिछले दिनों पेपर लीख हुआ उसमें से जो जानकारियां मिली है उनके जो बड़ी मित्र अभीन मित्र जिनके साथ देश विदेश की घुमते हैं उनके घर पर जब एड़ी वालों ने छापा मारा तो वहां से क्या निकला बच्चों का वो सब एड्मिट कार्ड निकलता है और उस एड्मिट कार्ड को उनके यहां से मुखमंत्री के यहां ता का उसको क्या करते हैं वाड्सव में मेसेज यहां से वहां जा रहा है मानों लगता है यह सिसी का वो दफतर बन गया था और यहां के जिन बच्चों से पैसा लिया गया था गाड़ी में बोज बोज करके पटना में कॉशिन पेपर रटवाय जा रहा था यानि इस राज के जो सरकार है पहले भी जो सरकार वेमंसरिन के नेत्वित में थी तो उन्होंने क्या कर रहा था कोईला तो उन्होंने बेचा ही बालू उन्होंने बेचा ही जमीन उनों ने बेचाई यहां की नवजवानों का नोकरी को भी बेचने की पूरी तैयारी किये थे और आज जो बर्तमान मुख मंत्री है वो घूम घूम करके कहता है आबोवा आवास लेकिन आवास के नाम पर उगाही चल रही है बड़ी तेजी से चल रही है एक एक आवास में 20 हजार 25 हजार लूपया लिया जा रहा है बिचारे वो गरीब कहां से लाएंगे यानि आवास उनको मिल रहा है जो घूस दे रहे हैं और उतनी पैसा गरीब के पास तो है नहीं यानि गरीबों को नहीं मिल रहा है आज जो चमपई सोरेंजी मुख मंत्री बने हैं ये भी उसी नक से कदम पर चल रहा है और इसलिए मैं आज आप सब लोगों से यही कहूंगा कि ये 2024 लोगसभा की चुनाव में हम सब को दीन रात मेहनत करके एक कर देना है और अपने को यहां से 14 के 14 लोगसभा सीट जिताना है इनी सब्दों के साथ अपनी बातों को मैं समाप्त करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद आधानी प्रदेशत दज्जे और एक बार बोलेंगे सभी लोग जय श्रीराम जय श्रीराम नरेंद्रमोदी जिन्दाबाद नरेंद्रमोदी जिन्दाबाद मित्रो मांदिर परदान मंत्री जी के बारे में गाव गरीब किसान मजदुर बोलता है कि आप वो सूरज है आप वो सूरज है जिसे छू कर कोई जला नहीं और आप वो दीपक हैं जिसके तले अंदेरा पला नहीं अंदेरा पला नहीं अंदेरा पला नहीं नरंद्र मोधी जिंदाबाद मान ये परदार मंत्री से बिनम्रता पुरुव कागरा है कि वाए अलाग हो अलाग की संख्या में जब उपस्तित है उनको संभोधित करने का काम करें आदर निंदर निंदर मोह दीजी भगवान विर्शा मुंडा की जोहार जारखन मरांग बुरु की धर्ती को मेरा शत्त शत प्रणाम निर्वान भूमी पारसनाज को भी मेरा प्रणाम आप सभी इतनी विशाल संख्या में हमें आशिरवाद देने आये है आपका यही जोश यही उत्सा जिसके कारण देश में एक ही गुंज है मैं भी आ रहा था तो वो गुंज यहां पर भी सुनाई देती है और वो गुंज है अपकी बार चार सो पार अपकी बार अपकी बार अपकी बार अपकी बार है जब मोदी की गारंटी पर देश भरोसा कर रहा है मैं सबसे पहले स्वम्यता के धनी अत्यंत सरल मेरे बहुत पिराने मित्र बाबुलाल जी का धन्यवाद करता हूँ कि आज उन्होंने मुझे आपके बीच में से निकाल करके आप सबके दर्शन करने का सवभाग्य दिया मैं इसले उनका आभारी हो और जब मैं आप सबके दर्शन कर रहा था तो बहुत पुराने पुराने चहरे जिनके साथ मुझे संगठन में काम करने का सवभाग्य मिला है ऐसे सब पुराने साथियों को आज मुझे नीकट जाकर के प्रणाम करने का आउसर मिला मैं सबसे पहले आप सबकी माफी मांगने आ चाहता हूँ आप सबकी शमा मागना चाहता हूँ शमा इसलिए यह जो पैंडाल हमने बनाया है वो बहुत छोटा पड़ गया और बड़ी मुश्किल से 5% लोग पैंडाल में है और 95% लोग बहार दूप में तप रहे है यह जो दूप में तप रहे हैं आपको जो अस्विदा हुई इसके लिए मैं शमा मांगता हूँ लेकिन इस धूप में भी तप करके आप जो हमें आशिरवाद दे रहे हैं कार्य करने की एक नई उर्जा और प्लेना दे रहे हैं आप सबको जारखन के मेरे प्यारे भाईयो बहनों आप जो तप कर रहे हैं न यह तप मैं बेकार नहीं जाने दूँगा मैं विकास करके ब्याज समेत यह आपकी तपस्या को लोटाओंगा यह मैं आपको गारंटी देता हूँ क्यांए नह 있게 हैं झाmy प्याए लोगा लो ओया जामा एक 200 आप सभर्ण आपक Keyघर का प्लेना जापको जिए्या आपस्टर्सन को यहूँगा क्र एक रह एक बींध ही दोक्तव' क्रेध भींया नहीं जा बह्ना हाई क्चिछ-दादám कभी कभी मैं सोचता हूँ कि पता नहीं कितने जन्मों का पुन्य होगा मुझे जो आप मुझे इतना प्यार इतना आशिरवाद दे रहे आप मुझे बताइए आप जो मुझे इतना प्यार देते हैं इतना आशिरवाद देते हैं क्या मैं आपके लिए जिन्दगी खपाऊंगा के नहीं खपाऊंगा आपकी भलाए के लिए जिऊंगा के नहीं जिऊंगा शरीर का कान कान समय का पल पल आपको समर्पित करूंगा के नहीं करूंगा आपको विश्वाथ है न यहीं मोदी की गारंटी है मेरे भाईयों भनों अभी मैंने सिंद्री खाद कार खाने को जो फिर से शुरू करने की गारंटी दी थी साल दोहजार अठारा में मुझे सिंद्री के इस खाद कार खाने का सिलान्यास करने का सवभाग्य मिला और आज सिंद्री के इस खाद कार खाने का लोकारपन हो गया आप मुझे बताईये साथियों क्या आपने सोचा था कि एक कार खाना एक दिन फिर से शुरू हो जाएगा सब लोग निरास हो चुके थे ना सबने मान लिया था बद हो गया ताला लग गया लग गया माना था कि नहीं माना था लेकिन यह मोदी तो है जिसकी गारंटी में दम है और इसलिए जिसकी आशा भी आपने छोड़ दी थी उसमें भी उर्जा भरने के लिए आपने मोदी को काम दिया है इथाज कार खाने से यहां युवाओं के लिए हजारों रोजगार के नए आउसर बनेंगे इस खाज कार खाना से पुर्वी भारत के किसानों को बहुत लाब होगा साथियों भाजप का मतलब है भाजपा का मक्सद है और वो है विकास विकास तेज विकास जबकि कॉंग्रेस हो या उसके सहयोगी दल वो विकास के सबसे बड़े दुश्मन है अब देखिये उस्ता में उधान आपको याद कराता हूं नौर्थ कर्णपुरा का बिजली का कार खाना यह बहुत बड़ा उधान है इसका स्चला न्याद पिछली सदी के अंत में अटल विहारी बाजपाई करके गए थे लेकिन फिर कॉंग्रेस की गोटाले बाज सरकार आई और इस प्रोजेक्ट पर ताला लग गया 2014 में मोदी ने इस प्रोजेक्ट को फिर से जिन्दा करने की गारंटी दी थी आज इस बिजली कारखाने से अनेकों घर रोशन हो रहे हैं मोदी ने उन गरिबों की भी चिन्ता की है जिनके घर पहले बिजली कनेक्शन नहीं था सवभागी योजना से हाँ धनबाद में भी करीब एक लाख गरों में पहली बार मुप्त बिजली कनेक्शन लगा है इसलिए तो देश कह रहा है जहां दूसरों से उमिद खत्म हो जाती है वहां से मोदी की गारंटी शुरू होती है साथियों जारखन के आप लोग मोदी की ऐसी अनेक गरंटियों के गवाँ है जो बीते वर्षों में पूरी हुई है देवघर में जारखन के दूसरे एरपोर्ट का सलान्याथ मैंने 2018 में किया था साल 2022 में इसके लोकारपन करने का आउसर भी आपने मुझे ही दिया साल 2018 में ही मैंने जारखन के पहले एम्स की आधार्चिला रखी थी और 2022 में इसका लोकारपन भी आपके ये सेवक मोदी ने किया आज जारखन देश के उन राज्यों में है जहां रेलिवे का शत्त प्रतिशत बिजली करण हो चुका है जारखन को अब तक तीन आधुनिक मेड इन इंडिया बंदे भारत ट्रेने मिल चुकी है कुछ दिन पहले ही अम्रित भारत स्टेशन योजना के तहट जारखन के 27 रेलिवे स्टेशनों के आधुनिक करण पर काम शुरू हुआ है एक साथ 27 स्टेशन पिछले सोथाल में ये काम नहीं हुआ होगा 25 फरवरी को ही जारखन में अस्पतानों से जुड़ी अनेक परियोजनाओं का सिलान्याद भी किया गया है साथियों जारखन में तेज विकास के लिए ये जरूरी है कि हाँ कानून व्यवस्ता अच्छी हो शाचन प्रशाचन इमांदार हो लेकिन जब से यहाँ जेमेम और कॉंग्रेस की परिवारबादी ब्रस्टाचारी और तुष्टी करणवाली सरकार बनी है में तब से सीतियां बहुत बिगड़ी है जेमेम का मतलब हो गया है जम करके खाओ जारखन में रंगदारी बढ़ती ही जा रही है तुष्टी करण के चलते गुष्पैट बढ़ती जा रही है और यहाँ जेमेम कॉंग्रेस के नेताओं का एक ही काम रह गया है अपनी तिजोरियां भरने का इन लोगों ने जारखन की जनता को लूट कर आपको लूट कर आपके पसीने की कमाई को लूट कर अपने लिए बे नामी संपतियों के पहाड बना लिये हैं आपने देखी हैं ना यहां किस तरह नोटों की गड़ियां निकल रही हैं मैंनो तो अपनी आखों से कभी नोटों के ऐसे डेर देखे ही नहीं हैं पहली बार टीवी पे देखा क्या जारखन कमाल कर रहा हैं कोईले के डेर तो देखे थे नोटों के डेर देख रहे हैं और अभी बाबुलानली तो तो बढ़िया वड़नन किया है इसका भायों बहनों ये आपका पैसा है ये जारखन के गरीब आदिवासियों का पैसा है ये आपका पैसा है आपके बच्चों के भविश्य के लिए पैसा था इसे लूट लिया गया है क्या आप ऐसे लोगों को माप करोगे ऐसे लोगों को माप करोगे क्या ऐसी बेइमानी जारखन में चलने दोगे क्या आपका रुप्या कोई लूट ले आपको मंजूर है ऐसे ब्रस्टाचारियों के खिलाब कार्यवाई होनी चाहिए के नहीं होनी चाहिए उनकी जिन्दगी जेलों में जानी चाहिए के नहीं जानी चाहिए जो जनता का लूटा है वो लोटाना पड़ेगा ये मोदी की गारंटी है साथियों जम्मोदी ऐसे ब्रस्टाचारियों पर एक्षन लेता है तब ये लोग तरह तरह के बाहने बताते हैं ये लोग जाँच से भाग रहे हैं क्योंकि लोग अपने कारणा में जानते हैं जेमेम और कॉंग्रेस ने आदिवासियों को सिर्फ और सिरफ वोट बैंक ही समझा है जारखन में इतने जनजातिये परिवार है इतने प्रतिभाशाली नवजबान है ये लोग उनको कभी आगे नहीं बढ़ाएंगे ये इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि परिवारवादी अपने ही परिवार की सोचते हैं जबकि मोदी जो भी कर रहा है वो आपके भविश्य के लिए कर रहा है आपके बच्चों के भविश्य के लिए कर रहा है आप मुझे बताईए ये जेमेम को चलाने वाले जो लोग है एक ही परिवार के हैक नहीं है एक ही परिवार के हैक नहीं है वो अपने बच्चों का भ़ला करनेंगे का आपके बच्चों का भ़ला करेंगे उनको अपने बच्चों की चिंता है कि आपके बच्चों की चिंता है यह मोदी है आप ही मेरे परिवार्जन है आपके बच्चों का भविश यह मारी कारंटी है साथियों धनबाद और आसपास का एक खेत्र उद्यम्यों और समिकों का खेत्र है लेकिन मोदी आपके लिए जो भी योजना बनाता है ये इंडी गड़बंदन वाले उसका विरोध करते हैं क्या फिर उसमें अढंगे डालते हैं कोरोना काल में हमने मुपतर आशन की योजना शुरू की लेकिन इंडी गड़बंदन के लोग इसका भी विरोध कर रहे हैं कि इंडी गड़बंदन वाले चाहते हैं कि मुपतनाज देने वाली योजना बंद कर दी जाए आप मुझे बताईए भाई गरीब के घर का चूला जलता रहना चाहिए के नहीं आप मुझे बताईए चूला जलता रहना चाहिए के नहीं आप मुझे बताईए गरीब का बच्चा पेट भनने के बादी सोना चाहिए के नहीं सोना चाहिए क्या गरीब की सेवा मोदी को करनी चाहिए के नहीं करनी चाहिए ये इंडी गट बंदन वाले कितना ही दबाव बना ले लेकिन ये मोदी न जुकने वाला है न खटने वाला है ये मुपतनाज वाली जो गरीबों की योजना है न वो मोदी चालू रखेगा आगे भी चालू रखेगा ताकि गरीब के घर का चूला जलता रहे साथियों यहाँ जारखन के अनेक भाई बहन दूसरे राज्यों में काम के लिए जाते हैं मेरे यहाँ गुजरात में तो मेरा बहुत लोगों से मिलना होता था मैं कभी सीमा पर जाता हूँ तो वहाँ पर भी काम करने वालों में मुझे मेरे जारखन के भाई बहन मिल जाते हैं ऐसे साथियों को उनको भी जहाँ हो वहाँ मुप्त राशन मिलता रहे हमने इसका भी इंतजाम किया हमने एक देश एक राशनकाड योजना बनाई हैं मेरे मज्जूर साथियों को किसी नई जगह पर जाने पर नया राशनकाड नहीं बनाना पड़ता साथियों भारत को विक्सित बनाने में नारी शक्ती की महत्वप्ण भूमिका होने वाली हैं और मैं देख रहा था जब मैं थुली जीप में आ रहा था जितनी मात्रा में माताई बहने आच बुद्रश्य था इतनी बड़ी तादाद में माताउ बहनों का आना वो भी अभी तो खाना खाना या पकाने का टाइम होता है तब आकर के मोदी को आथिरवाद देने के लिए आ जाएं यह चितना बड़ा प्यार है साथियों यह माता हो बहनों की सेवा बीते दर्स वर्सों में टॉइलेट हो गैस कनेक्शन हो बहनों की ऐसी अनेक समस्याओं का समाधान भाज पाने किया है भारतिय जनता पार्टी ने किया है उजवला की लाभारति बेहनों को बहुत सस्ता गैस चिलिंडर भी भाजपा सरकार ही दे रही है अम्बोदी पानी की समस्याओं का समाधान करने में जूटा है लेकिन यहां इंडी गडबंदन की सरकार इस काम को भी रोक रही है इतने साल बाद भी जारखंड में जल जीवन मिशन का करीब करीब पचात प्रतिशत काम पुरा नहीं हो पाया है जारखंड की इंडी गडबंदन की सरकार यहां गरिबों के पक्के घर बनाने में भी रोड़े अटका रही है और अभी बाबुलाल जी ने बताया उसमें भी मलाई खा जाते हैं साथियों इंडी गडबंदन की सरकार विकास विरोधी है जनता विरोधी है यह लोग जनता का हक छीनकार सरकार में मौज करने के सिवाए उनके पास कोई वीजन नहीं है जबकि मोधी की कोशिज है कि आपका अधिकार सीधे सीधा आपको मिले आईश्मान भारत के तहट मुप्त इलाज होता है तो सीधा पैसा अस्पताल को पहुँच जाता है पी-म किसान सन्मान निदी सीधे मेरे किसानों के बैंक खाते में पहुँच जाते हैं एसी एस्टी समात के विद्यारतियों की स्कॉलर्सिप कोई पिचोलिया नहीं कोई कटकी कंपनी नहीं कोई मलाई खाने वाला नहीं सीधे सबके बैंक खाते में पैसे पहुँच जाते हैं मंद्रेगा की मद्दूरी सीधी बैंक खाते में आती है गैस सिलिंडर की सबसीड़ी सीधी बैंक खाते में आती है मोदी के ऐसे ही कामों ने इंडी गडबंदन के बिचोलियों का कमिशन बंद कर दिया है, अब मुझे बताईए, जिनके ये कमिशन बंद हो गए है, तो मोधी को गाली देंगे कर नहीं देंगे, मोधी पर गुसा करेंगे और नहीं करेंगे भाती भाती का जुट भालाएंगे और नहीं भालाएंगे पानी पी करके गालिया देते हैं लेकिन उनकी एक भी गाली मुझत तक नहीं पहुंचती हैं क्योंकि आपके आशिरवात की इतनी मजबुत दिवार है कि एक भी गाली मुझ तक नहीं पहुंचने देती है और इसलिए इसलिए मैं आपको नमन करता हूँ और भाईयों बहनो मेरा पक्का विश्वास है मेरा इस देश की जनता पर विश्वास है इस देश के गाव गरिब किसान पर विश्वास है इस देश की माता और बहन और नवजवान पर विश्वास है और मेरा विश्वास है कि लोग जितना किचड उचा लेंगे जितना जादा किचड उचा लेंगे उतने ही जादा कमल खिलेंगे साथियों आदिवासी कल्यान और आदिवासी समाज की भागेदारी को बढ़ाना भाजपा सरकार की प्रात्विक्ता है इसका सबसे बड़ा प्रमाण तो अलग जार्खन राज का निर्माण ही है ये भाजपाई हैं जिसने अलग वादिवासी कल्यान मंत्राले बनाया और बीते दस वर्ष में इसके बजेट में पाज गुना बढ़ोतरी की आदिवासी समाज में भी सबसे पिछडी जनजातियों की पहली बार सूद लेने वाली कोई पार्टी है तो उस पार्टी का नाम भाजपा है मैंने जार्खन सही इन जनजातियों की विकास के लिए 24,000 करोड रुपिये की पी-म जन्मन योजना शुरू की थी इसके तहट आदिवासी परिवारों के घर बन रहे हैं, दूसरी सुविधाएं बन रही हैं, रोजगार के साधन बन रहे हैं इसका लाप हमारे जार्खन की बैगा, बिरहौर, बिरजिया, कोरवा, परहिया, सवारा ऐसी छोटी-छोटी-छोटी आखरी छोर पर बैटी वी, मेरे जनजातिये भाई बहनों को इसका लाब मिल रहा है ये बाजपाल सरकारी हैं, जिसने भगवान बिर्शा मुंडा का संग्रालय बनाया उनके जनव दिवस को राष्ट्रिय जनजातिये गवरो दिवस गोशित दिया, साथियों, हर गरीब का सपना ही, और आप लिख लीजिए, आपका सपना, आपका सपना ही, मोदी का संकल्प है मैं खुद दिन रात इसलिए खपा रहा हूँ, ताकि देश में गरीबों की मुश्किले कम हैं, जितनी कम हो, मैं उसके लिए कुछ न कुछ करता रहा हूँ मेरे देश के गरीब, गरीबी से जल्दी से जल्दी बहार निकले, बिते दस साल में देश में पचीश करोड गरीब, गरीबी से बहार आये हैं, जब उन पचीश करोड भारतियों की गरीबी दूर हो सकती हैं, तो जो अभी भी गरीबी में जी रहा है, मोदी पे परोसा आपकी गरीबी भी जाएगी मोदी का संकल्प है विक्सिद भारत के लिए विक्सिद जारखन आप लोग यहां से जाएंगे तो मेरा एक काम करेंगे मेरा एक काम करेंगे ऐसा नहीं हाथ उपर करके बताईए तो मानू मेरा काम करेंगे पक्का करेंगे यहां से जाने के बाद अपने घर के आसपाथ गाउं में महले में जो भी लोग हैं उनके पाथ जाएगा जो आज रेली में नहीं आ पाए उनके पाथ जुरूर जाईएगा और उनसे कहिएगा कि मोदी जी धनबाद आये थे मोदी ने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुँचा देंगे हर घर में प्रणाम पहुँचा देंगे एक बार फिर आप सभी का इतनी विशाल संख्या में आने के लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ और मैं विशेश रुप से जो धूप में तप रहे है न उनको फिर से वह एक बार धन्यवाद करता हूँ मैं देख रहा हूँ एक भी व्यक्ति वहाँ से हटा नहीं है क्या प्यार है आपका क्या आश्रिवाद है आपके ये कभी बूल नहीं सकता हूँ भाईयो मैंनो कभी बूल नहीं सकता हूँ आप इस धूप में तप रहे हैं मोदी को आशिरवाद देने के लिए जिंदगी में इससे बड़ा कोई सवभागय नहीं होता है मेरे साथ बोलिये भारत माता की दोनों हाथ उपर करके ऐसी ताकट लगाईए भारत माता की जेलों में भी कुझ सुनाई देनी चाहिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद आदाने परदान मंत्रेजे आपने जार्खन की जंता को प्यार आशिर बात दिया है इसलिए जार्खन के साथ तीन को